नमस्कार आप देख रहे हैं अटेंशन और मैं हूँ मनोज वर्माण अटेंशन में आज बात नकेल कसते नड़ा की पांच राज्यों में चुनावी नतीज आने से पहले ही भाजपा के राश्टी अद्यक जेपी नड़ा नए मिशन पर निकल चुके हैं जहां कायर करता यूपी साई चार राज्यों में बीजेपी की बंपर जीत के एकजिट पोल के अनुमानों से गदगद हैं वहीं नड़ा अगले चुनाव की तैयारी में लग गए हैं इस बार उन्होंने इसके लिए मध्य प्रदेश को चुना है यहां पार्टी 2018 में गच्चा खा चुकी है अब 2023 में कोई गल्ती नहीं दोराना चाहती है पार्टी और संक्ठन में कसावाट लाने के लिए जेपी नड़ा मंगलवार को इन दोर पहुँचे यहां से उज्जेन जाकर महाकाल मंदिरों ने दर्शन किये और फिर देवास में एक कायरकम में शामी लोक इन दोर आ गए हलाकि नड़ा के दोरे पर कांग्रेस हमलावार नजर आ रही है तो नकेल कस्ते नड़ा पर चर्चा शुरू करें उसके पहले देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट मत्यप्रदीश में चुनाव की सुख्मुगाहर अभी से शुरू हो गई है और प्रदेश की दोनु प्रमक पार्टियों में अंध्रोनी मनमुटाव की खबरे लगातार सामने आ रही है हलाकि कांग्रेस में मनमुटाव लगातार बढ़ता जा रहा है लेकिन बीजेपी आला कमार ने पार्टी में मचे अंध्रोनी कलय को खत्प करने की तयारिया शुरू कर दी है इसी के तहट भाजपा के राष्ट्य अध्यक्ष जेपी नड़ा मध्प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदोर पहुँचे ज़ा भाजपा कार्याले में वो दो घंटे तक रुके और प्रदेश पतादी कारी और मोर्चा अध्यक्षों के अलावा प्रदेश कोर कमीटी की बैठक ली नड़ा का ये दोरा इस नजरिये से महतबून था कि मुख्यमंतरी शिबरास सिंग चौहान के चौथे कारेकाल में सत्ताव संगठन से पहली बार रूबरू हुए इसी तरह प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा की टीम से भी वो पहली बार रूबरू हुए है बैठक में मुख्यमंतरी शिबरास सिंग चौहान, प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा, पार्टी महसचीव के अलाश विजवर्गिय सहित, वरिष्ट पदादी कारी शामिल थे नड़ा के इस दोरे पर सियासत शुरू हो चुकी है कॉंग्रिस नड़ा के इस दोरे पर तंज कस्ती नजर आ रही है PCC अध्यक्ष और पूर मुख्यमंतरी कमलात ने नड़ा और BJP पर प्रदेश को गुम्रह करने का आरोप लगाया है जहां पर महिला अत्याचार अपने चरम सीमा पर है और हमारे ज्रह मंतरी को सिवाए कॉंग्रिस पर बयान बाजी और इतर बुद्धों पर बयान बाजी देने के लाव और कोई कारे में है मध्यप्रदेश में 45 साल में सबसे ज़ादा विरोजगारी है और चरम सीमा पर है हमारे मध्यप्रदेश में महंगाई, आज इस सारे मुद्व पर भी जेपी नड़दाजी भियान देवें, केबल उस संगठन को मजबूत करने का प्रयास ना करें, जो संगठन के कारण अज अज मध्यप्रदेश में लगातार ऐसी ख़टनाएं चरम सीमा पर जा रही हैं और प्रदेश जो है लगातार विकास की दोड़ में कहीं पिछड़ रहा है। पिछले कुछ समय में इंदोर जिला, शहर और ग्रामीर में गुड़बाजी के मामले सामने आने के चलती पार्टी की छवी खराब हुई है। पैसर दिन सक्री मोड में रहकर सक्रीता के साथ काम करने वाली पार्टी है। आपने देखा कि कल साथ तारिक थी और उत्तर प्रदेश में अंतिम चरण के चुनाव संपन हुए। और आज आठ तारिक को भारती जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष फिर से एक नया कारिक्रम एक नया दोरा जहां वो बाबा महांकाल के दर्शन करके उनका आशिरवाद लेने के लिए उज्जायन की धार्मिक नगरी में पदारे। वहीं देवास और इंदोर में भारती जनता पार्टी के पतादिकारियों के साथ बैठक कर रहे हैं, प्रदेश के मोर्चा अध्यक्षों के साथ बैठक कर रहे हैं और फिर कोर कमिटी के फरिष्ट नेताओं गण के साथ बैठेंगे। तो ये भारती जनता पार्टी है जो लगातार सक्री रहने वाले पार्टी है। पीरो रिपोर्ट अनाधि टीवी। अगले दिन जेपी नड़्डा मद्विदेश के दोरे पर आते हैं। और उसके पहले दो साल पहले जब वो आते हैं तो ततकालिन प्रदेश अद्यक्ष राकेश सिंग् की विदाई हो जाती है। इनकी ताजपोसी अविश्चा करते हैं। दूसरा जो अद्यक्ष में बीडी सर्मा उनके कायरकाल को भी दो साल का समय पूरा हो चुका है। मनोजी जो यह दौरा है निश्कित तौर पर हम यह माने की अभी तुनाओ की होना इस्तंग संगे। उस लिहास से भी एक भार्टी जनता पार्टी की अपनी एक्सराइज कर रही है। इसके बाद भी पार्टी में घुतवाजी के संकेत हैं और मद्रप्रदेश जैसे उस संगठन में जिसकी तारीफ भार्टी जनता पार्टी के पित्र पुरुष्टे लेकर परतमान पुरुष्टत सब करते हैं तो उस संगठन में गुतवाजी है तो आप हो सकते हैं कि इस पित्यान निश्टिक तोर पर गंबीर होगी। उनके दिमाग में गुतवाजी है या भार्टी जनता पार्टी को कोई खत्रा है तो उस लिहास्ते यह तनकेत बहुत अच्छे भार्टी जनता पार्टी के लिए। बुटवाजी है जरूरी नहीं है कि समझोता के वर एक पक्ष करेगा एक पक्ष के वर अपनी सहमत पे देखे के चुक चाब बैठ जाएगा तहीं ना कहीं जो है एक समझोते का रास्ता निकलेगा तो रास्ता कहां से जाएगा प्रिदेश भार्तियनता पार्टी के अध्यत पर्टी के जाएगा या फिर और कार्यकरताओं के एड़्जस्ट होने से जाएगा बहुत सारे जो सवाल है इस क्योंकि अभी बहुत जब तक पूरे ये नहीं द्रश्च सामने आता पार्टी का तक ये कहना किछी दातीजे पर ह एजेंडा सामने होता है इस पार्टी को डिसाइड करना है उनके सामने अपना एक वही खाता आप खोल के रख देते हैं कि सब्सक्राइब ये परिश्टित परिवर्टन करना है नहीं करना है तो इसके जो संकेट हैं इस बैठक के बाद जो चर्चाएं हवा में चलेंगी उ बना लेते हैं अपने सबसे खास भगवान दास अबनानी को इंदोर का प्रभारी बनाते हैं वह अपने पसंद के गोरोण अलड़ीवे को जो की एक उनको जिला अध्यक्ष बना दिया जाता है और वह उनकी पसंद का अध्यक्ष फ्री एंड के बाद भी अगर अपनी कारक पार्णी नहीं बना पाता है तो जाहिर सी बात है कि युवा अध्यक्ष अपने इसाफ से तालमेल नहीं बेठा पा रहा है इंदोर के जो दिगज नेता है बहुताई और तमाम सारे उनसे सामंजस का अभावे और जिसका खामियाजा संक्थन को भी पार्टी जो है कांग्र पर उन्होंने एक्सराइज उनको प्रीहंड दिया कि आप नेत्रिट कमाल पाते हैं नहीं कमाल पाते हैं कितने सक्षम हैं आपकी टीम कैसे लोगों की होगी तो जब आपको लगता है पार्टी नेत्रिट को कि यदी जो है ये सफल नहीं हुए है तो पर दूसरे कारिकाल को हम के निरंतर रखेंगे या फिर वोई फोक्रण का भी स्कूर्ट होगा अब आपको पार्टी को प्रेक्टियों से ज़्यादा महात्मून होता है क्योंकि अब तो राज्यों की सक्ता है भारती जंता पार्टी सक्ता की जास्ती है उसको अच्छी तरह चक चुपी है तो कि अध्यक्ष कमजोर है उनके पदादीकारी कमजोर है जो कॉंग्रेस पार्टी को चुनोती नहीं दे सकते तो फिर वो सकता है कि परिवर्तन पर भी पिचार करें कि अब भुड़ा सा समय है और पार्टी के पास पिचार के लिए परियाब करें तो ब्रजेश ची समय तो है लेकिन हम देख रहे हैं कि जब वीडी शर्मा की ताजपोसी हुई तो जितने मोर्चा प्रकोष्ट सब के अध्यक्स बदल दी गए कि पिछला वर की अगर हम बात कर रहें भारत सिंग को स्वा की और लंबे समय से हम देखने हैं चाहाँ यूथ यूवा मोर्चा हो जी भी कह रहे हैं कि उसके पास 24 घंटे 355 दिन के लिए आपके पास काम हैगा और ऐसे समय में जब बीजेपी का फोकस दलित वोटों पर है आदी वासियों पर है पिछलों पर है और उसके तमाम सारे मोर्चा प्रकोष्ट का देक्ष निश्क्री की पड़े हुए हैं तो श संक्यक मोर्चा हो जो आपने कहा है सही है को आपने कार करक्ताओं को लगातार काम कर लिया तो आपको सक्रिय तो रहना पड़े को यह सब चीज़े माइंट्रिंग करते हैं मद्रदेश में इसलिए भी जरूरी है मनोज ज्यादा ध्यान देने की बात इसलिए क्योंकि आपके पास कांग्रेस का एक पूरा धड़ा आके आपकी पाइटी में समायत हो गया और उसकी वज़े से हमने देखें इंदोर की बात कर रहे हैं कि किस तरह से वहां बिरोध हुया मोर्चा केमेटी को लेकर प्रवक्ता नोर्टिस देकर जवाब तलब किया गया तो क कहीं न कहीं आपको संतुष्ट करना पड़ेगा और जब राष्टी अद्यक्ष आता है तो उससे आपनी बात करेंगे आदा संतुष्ट तो पायटी का पदाधिकारी इसी में हो जाता है कि हमने राष्टी अद्यक्ष के पास अपनी बात रख दिये अपनी नाराजगी लेकिन ये वो मध्रदेश में ध्यान दे रहे हैं कि Campbell पाक्रण करते दो से आई प्रिदेश लेने की जरूवत है कि ho N just रखी संगतन न नहीं दिख रहा है प्रदेशह exists लगे हैं लगातार यह वैसी प्रदेशह अद्यक्षी हम देख रहा है जो दिनेश जी ने कहा है कि पोखरण भी हो जाता है तो आपको तुलना करेंगे यदि हम प्रभाद जासे तो प्रभाद जा भी कम सक्रिय नहीं थे मनुच जी लेकिन संगठन को सक्री करने की ज़्यादा जरूरत है जैसे प्रदेश अध्य क्या कर रहे हैं वह अति सक्री हो प्रदेश लगातार सक्रिय लेकिन वह अनुसांग एक संगठन जो है उनको उतना सक्रिय नहीं कर पा रहा है आज तक कमेटी नहीं बनी है दो साल का कारका लोग है कही नियुक्तियन नहीं हो पाई है मोर्चा प्रकोष्टों के नीचे तक बाड़ी नहीं बनी है तो इसका भी तो खामे आजा उठाना ही पड़ेगा आपको तो यह जो बिरोध अंदर हो रहा है या जो पार्टी में यदि कोई कारकारनी गोंसित हो जाती तो उसका ब्रोध देखिए आप सरवजनिक होने लगा है तो भाजपा का यह कल्चर नहीं रहा है जो संगठन सबसे बैस्ट है उसमें कहीं न कहीं आप एक धड़ा नाराज है जिससे बरिष्ट जो नेता है वो नाराज है चाहे वो जैन्त-मलाईया हों चाहे सेजबार हों तो यह नो लोगों को भी नहीं साथ पाएं तो जो बात है कि दूसरा काल काल तब आपको मिलेगा जब आप से बहतर आप कर हो और यह सी उम्मीदें रहती हैं कि आप बहुत अच्छा करेंगे और चुनाओ के साल में सारी चीजें देखना पड़ती हैं सारे समीकर्वादना पड़ते हैं जो आप कह रहे हैं तो दिने एक और चीज हमने देखी कि जब मत्पिदेश के प्रभारी हमने देखा अरुन जान रहे हैं में तो जारी अनन्त कुमार रहे हैं बदेश साफितर बंपिदेश करते नहीं थे लेकिन इनकी धमक थी संक्टन के प्रभारी होने के नथे अब हम देखें मुलीधर राओ ज्यादा सक्री सब्सेता सब्सेट जयादा गूम रहे हैं लेकि वह जब भी आते हैं विवादों में घिर जाते हैं अभी उनके बैयानओं के कारण या कनी और कारणों से तो शायद यही चारण है कि उत्तरे परो श्कारणों का दे सकते दे मोर्चा की बैठक ले सकते थे तास्क दे सकते है तो पार्टी की आज 2022 में नहीं बन रही है यह रंडीटी तो 2018 के नतीजों के बाद की रंडीटी है और 2020 की परिस्टितियां कुछ अलग परिस्टितियां थी कि जब आपको सरकार बनानी थी कॉंग्रेस की सरकार गिराके उसके बाद जो कोरोना के हाला से आपने नेट्रिट उसको सभी ने स्विकार किया राजनीती में नेट्रे तो कुछी का स्विकार किया जाता है मनौल जी जो पार्टी को जीत जिला सकता हो विदायक बना सकता हो अधी लगता है कि इस वार एंटी उलकंबेंसी चेहरे के साथ है या इसके नाम पर बोट नहीं मिलेंगे अब 2018 के बाद को यह तो कह सकते हैं कि शिवराज सिंग चोहां सो प्रतीसर चिताओं कहरा नहीं है कि पार्टी को बिल्कुल बिनेवल पोजीशन में खड़ा किसर देंगे एक शंका नेताओं के मन में तो है ही उनको लगता है कि एसनाओं की 23 मधिरम में चाखा जाएं तो असंतो उबरने की बज़े क्या है? असंतोस उबरने की बज़े उनके जो है जो राजनितिक जो उनकी जरूरते होती हैं जरूरतों को मुकमंत्री या प्रदेश स्थेक पूरा नहीं करते हैं या उनकी किसी बात को जो है आप सुनवाई नहीं होती कई तरह के मामले होते हैं राजि तो उसको हम दोनों को एक द्रस्टी से नहीं देखते हैं, कैलाज विजयवर्दी उन्हें इस तरह से बात कही है, वो यह बताता है कि असंतोस है, नोकरशाही के हाभी होते हैं, अन्य था, उनको सब्द का इस्तिमाल करने के आवशक्ता नहीं होती, सिंपिल फॉन से भी काम हो जाता, तो कहीं ना कहीं यह जो लोगों की आवाज कैलाज की जेवर्दी बने हैं, तो वो आवाज दिल्ली तक भी पहुच रही है, और दिल्ली भी जानना चाहेती है, जाहे वो अनुसांगिक संगठनों से जानना चाहे, पार्टी के प्रदेश प जानना चाहेती है, तो एक समन्वय की बात हुई थी कि जुनाहिल लोग आये हैं, उन्हें कैसे समन्वय स्थाफित किया जाए, यह बल एक सिंधिया कारण नहीं है कि उसके कारण असरोड, भार्ती जंता पार्टी के जोड़ मूल कारे करता है, उनको कहीं ना कहीं कोई तो जो केलाज जी का जिक्र कि आपने उसको मैसे भी देख सकते हैं, उनको पता है कि पार्टी हाड इंदुत्व की लाइन पर जा रही है, दिल्ली में उनको ज्यादा पूछ परखेनी, मत्वदेश में कोई संभावना नहीं है, तो उन्होंने लगा कि बहती गंगा में जो असंतोस की हम बात कर रहे हैं कि पहले हम आपने जो नोकर साही की बात के हम देख रहे हैं, लेकिन जो असंतोस संग्ठन के स्तर पर है, शायद वो ज्यादा दिक्कत दे रहा पार्टी के लिए क्योंकि अल्टिमेटली चुनाओं में तो संग्ठन को सबकु जोकना अपन भार्ती जन्ता पार्टी के तो पदादीतारी उस मंच के नीचे खड़े होते हैं, जो गतिविदिया होती हैं, वो सरकार की गतिविदिया होती हैं, तो वेसे जिए केलास विजय वर्गीती की जो बात है, हाड हिंदु, तो हमने उत्तर प्रदेश में भी देखा कि उतना न नौकर शाही है, इसका मतलब जन प्रितिनिजियों की सुनवाई नहीं हो रही, आम आदमी की सुनवाई नहीं हो रही, मंत्रियों के काम नहीं हो रहे, मंत्री खुद भी तो परिशान है वो मंत्री, वो लगातार शिकायद करते हैं, अगर सरकार चला कौन रहा है, जो मैंने तो आप नोकर शाही को दुरस्त करेंगे, महाहोल सकारात्मक होगा, तो चुनाओं में भी हम सकारात्मक मुद्दों के साथ जाएंगे, हमें हाड हिंदुती की आवशक्ता नहीं पड़ेगी, और हाड हिंदुत आप देखें ने कि मद्दो प्रदेश में जब जिस तरहें 2018 की चुनाओं हुए थे, हाड हिंदुत पर चुनाओं नहीं हुए थे, एक पूरे फैसले ने पूरी राइस की बदल के रखेंगे, तो आप कह नहीं सकते हैं कि कौन सा हाड हिंदुत हमेशा आपका चली जाएगा, आमने बंगाल में भी देखा था, तो पार्टी ने कुछ गे हैं, जो कि राम मंदरी का मामला सुलज गया है, तो अब हिजाओं जैसे बहुत सारे मुद्धे आते हैं, तो बोटर भी उस पर बहुत ज़्यादा रियक्ट नहीं करता, और ऐसा नहीं मानता कि अब हमें पॉलराइजेशन की तरफ राजनी की जा रही है, अब जिस तरह के म समस्क्राइब से जड़े हुए ज्यादा थे, चाहिए सांड फिल्ड में आ जाए, चाहिए दूसरे आप मुद्धे देखेंगे ना कि विकास की कहीं ना कहीं नेताओं ने उसको मुद्धा बनाने की कोशिश की है, वो कितने सफल होते हैं, वो हम 10 मार्च को देखें, पहले कप्तान सिंग से लेके तमाम सारे, तो क्या इस कसोटी वे सुवास भगद भी खरें नहीं उतर पा रहे हैं, मुद्ली धर राव खरें नहीं उतर पा रहे हैं, यह वाकई में नोकर साही इतनी हावी है कि संग्ठन पीछे चला गया है, और वो संग्ठन जिसको यह कह क लाया गया था कि इसी में से वही से का नेतरत निकलेगा पालिटी का, लेकिन वो प्रयोग कितना सफल हुआ, यह वी राष्टी नेतरत देखी रहा होगा, चेक करी रहा होगा, अलगल इस टेप पर जाका कि यह जो हमने प्रयोग किया था मद्दिप्रदेश में, कि सारा कि जो खामिया होंगी संगठन में, वो दुरुस्त करने की कौसिस की जाएगी, मरो जी देखिए, पांच राज्यों के चुनाओ में भी जो खामिया रह गई होंगी संगठन, इस तर पर उत्तर प्रदेश की बात करें हम, या गोवा की बात करें, या फिर उत्त्राखंड की बात करें तो बो जो खामिया दिखती हैं जो समझ में मैसूस होती है चुनाव के दौरान कि ये कमिया रह गई थी हम इनको पहले से दुरूस कर लेते तो निश्ची तोर्व का उनका यहां पर आप देखेंगे कि पांच राज्यों के जो चुनाव का अनुभव भी या संगट जुन करेंगे तो बोगे तो यहां पर नऄ रहे लाज्यों से दिखिए ।ो यहां पर दूसरे राज्यों में चुनाव हो रहे हैं तो एक तो वो दुरुस्ट करने की बात होती, इसलिए संगठन का जो नेतरित्व है वो पहले सक्रिय हो जाता है और उसे साफसे दिसा निर्देश देने लगते हैं और दूसरा जो बात जो आप कहा रहे हैं, कि हाँ, जो स्वास भगयत की बात कर रहे हैं, वयसी कारसेली उनकी दिख नहीं रहे हैं। चैत्री संगठन मंत्रियों का जो एक पोर्टफलियो रहता था, उसको हटाहिए थी, खथम ही कर दिया। इस प्रकार से उनको निगम मंडलों में नवाजा गया है, उसको ले के भी पाइटी के अंदर से विरोत के सुरूर उठ रहे हैं। तो ऐसे में बहुत सारे लोग छूड़ जाते हैं तो वो छूड़ जाते हैं जिस सरे हम बिंद की बात करते हैं हमेसा कि ये बात आती है कि वहां पर उतना नेत्रत नहीं मिला जितना समर्थन मिला हम मालवाजच की बात करते हैं मनोजी सबसे ज़्यादा समर्थन मिलता है नाराज है और एक तुलसी सिलावट नाम का एक नया गोट पहां पर पनप रहा है या आप उसको देख रहे हैं कि वो मजबूत होता जा रहा है तो अंतर कले तो होती है उस कले को कैसे आप दूर करोगे तो यह सब चीजे दुरूस्ट करने के लिए ही जब संगठन का नेत्रत कर दिए हाए हो तो मेरे प्र दिन पर आप कोई हार शोवया जी मत करीए को वाधे लगाई है और जब उसी संग्ठन का राश्टी इंद्ध तो आप 300 जगे उनका स्वागत करते हैं ताकत बताने की कोशिस करते हैं तो यह बताता है कि कहने की बात कुछ और अंदर खाने पार्टी में कुछ और चल रहा है वरहाल समय जाजत नहीं दे रहा है इसलिए चर्चा को वहीं विराम देना होगा बहुत धन्यबाद दिनेश ज कारण छिटक जाए या ऐसा लगे कि वह कहीं फस्ता हुँ नजर आए और शायद यही कारण है कि राष्टी अद्यक्ष ने इस पर ध्यान देना शुरू कर दिया है और अभी चुनाओं में कह सकते हैं कि समय है लेकि बीजेपी जिस प्रकार से कामकाच करती है लगाता तीन बाहं यही है में कि अहाची है लोगी है लगा ले सिग्स